दोस्तों नमस्कार, और आप देख रहे हैं News Bucket. News Bucket में आपका स्वागत है। सरकारी योजना गांव से लेकर शहर तक पहुंच पा रहा है या नहीं, हमारे साथ हैं भाजपा के नेता हैं लोग, और इनसे जानने के लिए प्रयास में हैं कि ये लोग जो बताएंगे बिल्कुल सही बताएंगे कि सरकारी लाभ जनता को मिल रहा है नहीं। ये बताइए कि जिस तरीके से सरकार, केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार तमाम योजनाएं लेकर आ रही हैं, कितना गांव और शहर तक पहुंच रहा है?
देखिए, सबसे पहले केंद्र में माननीय मोदी जी और प्रदेश में यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी जी जो कार्य कर रहे हैं, ये समाज के अंतिम पायदान तक पहुंच रहा है। और जैसे आप आवास कर लीजिए, जो छोटी छोटी हैं, जो समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति की ज़रूरत है, पेंशन का ले लीजिए, सब एकदम ज़मीन पे उतर रहा है। केंद्र की सरकार माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूरा अंतिम समाज पे अंतिम पायदान पे खड़े व्यक्ति के लिए काम कर रही है। प्रदेश की सरकार माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में समाज पे पायदान पे अंतिम खड़े व्यक्ति के लिए निरंतर कार्य कर रही है।
आप जो योजना के बारे में बता रहे हैं कि निरंतर काम करें, आयुष्मान योजना को जिस तरीके से बात कही जा रही है कि सब तक मिला है, लेकिन बहुत ऐसे परिवार हैं जिनका अभी तक आयुष्मान कार्ड नहीं मिला है और इलाज के लिए दर दर भटक रहे हैं।
देखिए बिल्कुल बहुत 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 अच्छा सवाल आपने किया है कि आयुष्मान भारत की योजना चल रही है, तो देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी, जिन्होंने अपनी गरीबी को देखा था, और आपको याद दिलाऊं तो पिछली सरकार जो कांग्रेस की सरकार थी, उन्होंने जब उसकी सरकार में जब कोई गरीब का परिवार उसका बीमार पड़ता था, उसका बच्चा बीमार पड़ता था, तो उसको अपनी ज़मीन बेचना पड़ता था दवा के लिए, अपनी ज़मीन को गिरवी कर देना पड़ता था दवा के लिए। लेकिन इस दर्द को देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और हमारे लोकप्रिय सांसद माननीय नरेंद्र मोदी ने समझा, उस दर्द, गरीब के दर्द को समझा और 5 लाख रुपया बेहतर इलाज के लिए और बेहतर से बेहतर उनको इलाज हो सके इसके लिए देने का काम, समाज के अंतिम पायदान तक पहुंचाने का काम किया जी।
आप कांग्रेस की बात किए हैं, लेकिन यही कांग्रेस 25 लाख रुपए उसी आयुष्मान पे राजस्थान में दे रही है, तो सरकार को 5 लाख उसमें सीमित बढ़ा देना चाहिए था।
नहीं देखिए, आयुष्मान भारत है, तमाम योजनाएं जो चल रही है, सरकारी योजनाएं चल रही हैं, हम लोग चला रहे हैं और पूरे देश में चल रहा है, खासतौर से उत्तर प्रदेश के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी जिस तरीके से आपने देखा कि कोविड में हम लोगों ने तारीफ किया कि जब तक कोविड में जब सारे दल सारे दलों के लोग अपने घरों में दुबके हुए थे। उस समय उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री जी कोविड में हर जिले में कोने कोने में जाकर अपने अपने उन अंतिम समाज के पायदान पे खड़े व्यक्ति की चिंता कर रहे थे। आप देख रहे होंगे कि लगातार उनको निःशुल्क राशन दिया जा रहा है, लगातार 2 सालों से, आगे भी दिया जाएगा, योजना चल रही है।
ठीक है, ठीक है। आप क्या मानते हैं कि ये जो योजनाएं हैं सरकार तक पहुंच, आम आदमी तक पहुंच पा रहा है?
देखिए, आम आदमी तक एकदम पहुंच रहा है। जो भी सरकार की योजना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो भी योजना आ रहा है, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, ज़मीनी स्तर तक आम जनता तक पहुंच रहा है।
बहुत सारे लोग ये आरोप लगा रहे हैं कि सरकार की योजना तो आ रही है लेकिन सस्ते बिस्तर में ही रह जा रहा है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, विपक्ष को कुछ मुद्दा रह नहीं गया, उनको कुछ न कुछ टिप्पणी करना है कि उनका रोजी रोटी चलता रहे, ऐसा कुछ नहीं है, जनता तक योजना पहुंच रहा है।
पहुंच रहा, ठीक है। आप क्या मानते हैं जिस तरीके से लगातार योजनाओं पे की बौछार सरकार लगा रही है, योजना पहुंच पा रही है नहीं?
योजना निचले स्तर तक पहुंच रही है। हम लोग गांव-गांव में घूमते हैं, फिरते हैं, देखते हैं और समाज में लोगों से मिलते भी हैं। चाहे आवास हो या कुछ कोई ऐसा चीज़ हो जो प्रधानमंत्री जी, मोदी जी हमारे जो सांसद क्षेत्र बनारस के Varanasi में जितने भी कार्यक्रम या कोई भी चीज़ हो वो निचले स्तर तक पहुंच रहा है।
लेकिन जो उज्ज्वला योजना के तहत गैस मिला है, बहुत सारे महिलाएं अब ये कह रही हैं कि सब्सिडी तो मिल ही नहीं रहा है, तो फिर गैस कैसे जलेगा?
देखिए, उसमें 200 रुपये कम किए हैं।
<laughs> हाँ, 200 रुपये कम किए हैं, तो आपको नहीं लगता है कि चुनाव को देखते हुए ये सब किया गया है?
अब धीरे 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 अपनी योजनाओं को, नहीं, ये मुद्दा देखिए चुनाव मत लीजिएगा।
हाँ,
ये सरकार धीरे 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 सोच रही है कि जितने निचले स्तर तक हो उसको कम से कम किया जाए, हर चीज़ पर नियंत्रण रखा जाएगा अब धीरे धीरे।
बहुत सारी महिलाएं ये भी कह रहे हैं कि हम तो बस लकड़ी पे बना रहे हैं, जब से 1200 रुपये हुए हैं वो बस गैस के जो सिलेंडर कोने में रखा गया है।
देखिए, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अफवाह फैलाते हैं, लेकिन आज भी गांव में जो महिलाएं हैं वो गैस पे ही बनाती हैं, क्योंकि हमने देखा है।
ठीक है। आप क्या मानते हैं जिस तरीके से तमाम योजनाओं की जो बौछार लगा रही है प्रदेश सरकार, केंद्र सरकार, सबसे बेहतर योजना प्रदेश सरकार की कौन सी है?
देखिए, सबसे बेहतर लगभग सारी योजनाएं जो चल रही हैं वो गरीब किसान मजदूर के लिए चल रही हैं। जैसे अभी देखिए किसानों के लिए दिया जा रहा है, किसान सम्मान निधि दिया जा रहा है, हर माह उनके अकाउंट सीधे खाते में पहुँचे जा रहा है और तमाम पेंशन जो रुके थे पेंशन सारे समाज के अंतिम पायदान तक पहुंच रहा है।
6000 रुपये सालाना सरकार दे रही है जरूर, लेकिन डीएपी का और यूरिया का भी रेट समझ लीजिए कि कितना है उस पर।
नहीं, देखिए आपको बताएं ऐसा कि सारे सस्ते हो रहे हैं और सरकार पूरा नियंत्रण कर रही है और नियंत्रण कर रही है, लगातार प्रयास कर रहे हैं कि हम बेहतर से बेहतर।
अब 8000 हो गया।
अच्छा, एक सवाल है तीनों लोगों से, तीनों लोग आप लोग भाजपा से ही जुड़े हुए हैं, क्या अभी और पेट्रोल और गैस के दाम घटेंगे?
अब ये देखिए धीरे धीरे सब,
नहीं, आप अपना व्यक्तिगत राय दीजिए और कुछ नहीं।
अब ये अब हम लोग
क्या कहेंगे?
बिल्कुल जितना हो सके सरकार पूर्णतः है, सबके सहयोग से बनी है और हम उनका सहयोग करना चाहते हैं, जितना हो सके सरकार करेगी।
आप क्या मानते हैं?
देखिए, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और योगी जी दिन रात मेहनत कर रहे हैं कि हमारे जो गरीब जनता है उनको कोई तकलीफ न हो। वो कोशिश कर रहे हैं कि एकदम कम से कम बहुत हो सके।
अच्छा, एक सवाल और भी बढ़ गया।
जी
आप लोग युवा हैं, तो युवाओं को चाहिए नौकरी, तो नौकरी देने में सरकार पास है या फेल है?
देखिए, नौकरी पर क्यों निर्भर है, अपना बिजनेस करिए, कोई धंधा पानी कोई भी बिजनेस करिए।
लेकिन पढ़े लिखे लोग तो नौकरी खोजेंगे ना।
अरे पढ़ा लिखा है तो बिजनेस करिए, हर कोई
हर माँ बाप के इच्छा होता है कि मेरा बेटा नौकरी करे, वर्दी पहने, DM SP कलेक्टर बने।
नहीं। देखिए, जो मेहनत कर रहा है वो नौकरी पा रहा है, ऐसा नहीं है कि वो नौकरी नहीं पा रहे। हमारे क्षेत्र में ग्राम सभा में कई लोग नौकरी पाए हैं, रेलवे में, ग्रुप सी में हुआ है।
ठीक है, आप क्या मानते हैं?
देखिए, जहाँ तो जिसकी जो क्षमता है वो अपना पा रहा है, ऐसा नहीं है। सरकार जो भी हमारा नौजवान है उसको रोज़गार लगातार दे रही है, वो क्षमता के अपने अनुसार वो नौकरी पा रहा है, रोज़गार पा रहा है।
ठीक है, आप क्या कहेंगे?
यही कहेंगे, देखिए आज भी नौकरी मिल रही है, जो पढ़ाई अच्छे से करेगा, तैयारी अच्छे से करेगा।
तो पढ़ाई भी तो भैया महंगी हो गई है, कैसे लोग पढ़ेंगे?
पढ़ाई कहाँ महंगी हुई है, देखिए जो भी था आज वही है। आप।
ठीक है, तो देखिए ये तमाम लोग थे और तमाम लोग नहीं, ये भाजपा के नेता भी हैं, कार्यकर्ता भी हैं और चुनाव प्रचार भी करते हैं। ये सरकार की योजनाओं के बारे में इन्होंने बताया है कि जो भी दिल्ली से या लखनऊ से योजनाएं आती हैं, गरीब के अंतिम छोर तक सरकार पहुंचा रही है। सरकार के साथ साथ जो कार्यकर्ता हैं वो भी पहुंचाने में मदद कर रहे हैं। आने वाले वक्त में किस तरीके से ये लोग सारी योजनाओं को कैसे पहुंचाएंगे, तो ग्राउंड जीरो से रिपोर्ट कर रहे थे। तो हमारे साथ बने रहिए News Bucket के साथ, हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
पेश है News Bucket हिंदी मासिक पत्रिका। पढ़ें इस महीने की पूरी खबर विस्तार से हमारे News Bucket की मैगजीन में। हमारी ई मैगजीन को मुफ्त में पढ़ने के लिए अभी लॉग इन करें www.newsbucket.in पर। इसके अलावा रोज की ताज़ा खबरों के लिए हमारे YouTube channel को तुरंत सब्सक्राइब करें।